नमस्कार, मैं हूं श्वेता मिश्रा अवस्थी और आप देख रहे हैं Big Fight Live. तमाम अटकलों को विराम लगने वाला है और अब कांग्रेस में नए अध्यक्ष के नाम पर सहमति बन गई है। जल्दी कांग्रेस पार्टी को उसका अध्यक्ष मिलने वाला है। अब वो अध्यक्ष राहुल गांधी होंगे या फिर कोई और, ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन संभावनाओं की बात करें तो इस बार कांग्रेस का अध्यक्ष कोई और नहीं बल्कि कांग्रेस आलाकमान के मिस्टर भरोसेमंद और Rajasthan के मुख्यमंत्री Ashok Gehlot होंगे। हालांकि इस खबर पर अब तक कोई मुहर नहीं लगी है, लेकिन बीते दो दिन पहले Ashok Gehlot की सोनिया गांधी से मुलाकात की खबरों ने इन अटकलों को और भी हवा दे दी है। वहीं Ashok Gehlot खुद भी कह चुके हैं कि वो आखिरी वक्त तक ये कोशिश करेंगे कि राहुल गांधी ही इस पार्टी की कमान को संभालें। लेकिन इस बीच राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा Rajasthan में करीब 500 किलोमीटर का सफर तय करेगी। चुनावी साल से पहले छह जिलों से होकर गुजरने वाली इस यात्रा को सियासी मायनों के हिसाब से काफी अहम माना जा रहा है। तो बहस आज इसी खास मुद्दे पर।
हम तो लास्ट मोमेंट एक कोशिश करेंगे मिस्टर राहुल गांधी को कन्विंस करें, आप संभालिए काम। चाहेंगे कि वो वापिस अध्यक्ष थे, अध्यक्ष बने।
और चलिए इस खास मुद्दे पर चर्चा के लिए बेहद खास मेहमान हमारे साथ जुड़ चुके हैं। हमारे साथ कांग्रेस विधायक रामनारायण मीणा जी, बीजेपी नेता मुकेश पारिक जी चर्चा में शामिल हुए हैं, साथ ही राजनीतिक विश्लेषक मिथिलेश जैमिनी जी हैं और योगेश शर्मा जी भी हमारे साथ हैं, पॉलिटिकल एडिटर हैं। बहुत स्वागत है आप सभी का Big Fight Live में। शुरुआत रामनारायण जी आपसे ही करते हैं, क्या माना जाए कि मिल गया आखिरकार अध्यक्ष कांग्रेस को या फिर अभी CWC की बैठक का इंतजार किया जाए?
देखिए, ये, ये सही है और माननीय मुख्यमंत्री जी की भावना से मैं भी सहमत।
हम्म।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी सबसे अच्छे उम्मीदवार है,
हम्म।
इसमें कोई दो राय नहीं है। और मुझे उम्मीद है कि राहुल गांधी ही दूसरे हमारे सबसे पहली पसंद उम्मीदवार है, हर कार्यकर्ता का उम्मीदवार है। वो राहुल गांधी परिवार से इसे कोई फर्क नहीं पड़ता।
हम्म।
देश में एकता और एकजुटता, और मोदी जी जिस तरह से देश को बेच रहे हैं, बेरोजगारी बढ़ रही है, जिस तरह से उस संघर्ष को आगे लाने के लिए माननीय राहुल जी जिस तरह संघर्ष कर रहे हैं, एक व्यक्ति है जो संघर्ष कर रहा है, दूसरा व्यक्ति है Rajasthan के मुख्यमंत्री Ashok Gehlot.
हम्म। हम्म।
दो व्यक्ति माननीय नरेंद्र मोदी की देश को कमजोर करने की जो है नीतियां, उनके खिलाफ बोलने, बोल रहे हैं और कांग्रेस का हर कार्यकर्ता उनका समर्थन करता है। जी श्वेता जी।
ठीक है, यानी आप कह रहे कि दो पसंद ही है और वो दोनों नाम ही यहाँ पर सामने हैं, लेकिन जल्दी तय हो जाएगा। लेकिन मुकेश पारिक जी, बीजेपी लगातार, देखिए कांग्रेस को तो जितनी चिंता हो या ना हो, लेकिन बीजेपी को ज्यादा चिंता थी कि अब तक ये अपना अध्यक्ष ही तय नहीं कर पाए हैं। अब ऐसे में मुख्यमंत्री Ashok Gehlot का नाम यहाँ पर सबसे आगे है कि अगर गैर गांधी कोई बनता है तो Ashok Gehlot ही होंगे। वैसे Ashok Gehlot कह रहे हैं कि पूरी कोशिश हमारी कि राहुल गांधी ही कमान संभाले, बीजेपी इसे कैसे देखती है?
देखिए, वैसे कांग्रेस में कौन राष्ट्रीय अध्यक्ष बने, किसको बनाए, उससे भारतीय जनता पार्टी का कोई लेना देना नहीं, ये उनका आंतरिक मामला है।
हम्म।
हमारी चिंता नहीं, हमारा ये कहना है कि कांग्रेस जो राष्ट्रीय स्तर की पार्टी है वो अपना इतने लंबे समय तक एक राष्ट्रीय अध्यक्ष नहीं बना पाई, तो ये एक पॉलिटिकल पार्टी के नाते सही भी है और हम उसी बात को कह रहे हैं। अभी मैं मीणा जी की बात से सहमत हूँ पूरी तरीके से कि वो ये कह रहे हैं कि राहुल गांधी जी योग्य है। हम भी यही कहते हैं कि इस परिवार के बाहर संभावना कमी है कि कोई अध्यक्ष बने और परिवार के अलावा ये कोई चाहेंगे भी नहीं कि कोई बने, लेकिन कौन बनता है इससे हमारा कोई मतलब नहीं है।
हम्म।
देखिए, जहाँ तक Rajasthan की हम बात करते हैं, अब ये पंद्रह महीने बाकी हैं इस सरकार के।
हम्म।
अब उस पंद्रह महीने में ये यहाँ कौन कौन इनका राष्ट्रीय अध्यक्ष बने, कौन यहाँ मुख्यमंत्री बने, उससे यहाँ की Rajasthan की राजनीति में कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। और जहाँ तक मैं एक मीणा जी की बात का जवाब दे दूँ, इन्होंने कहा कि देश को कमज़ोर कर रहे हैं, देश तो मजबूत हुआ है, मोदी जी के नेतृत्व में देश मजबूत हुआ है, चाहे दुनिया में मजबूत हुआ हो और चाहे हर मामले में आज देश को जिस प्रगति की राह पर पहुंचा है वो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ही हैं, जिन्होंने इन कोविड जैसी भारी महामारी के बावजूद आज हमारा देश अन्य देशों से जब हम तुलना करते हैं तो एक मजबूती के साथ खड़ा हुआ है और हमारा जो रक्षा तंत्र है वो मजबूत हुआ है, हमारे जो विज्ञान है, हमारे रिसर्च हैं वो आगे बढ़े हैं, हमारा कृषि जो है उस क्षेत्र में हम आगे बढ़े हैं, हमारा किसान मजबूत हुआ है।
हम्म।
हर क्षेत्र में भारतीय जनता पार्टी की इस केंद्र सरकार ने नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में देश को आगे बढ़ाया है।
ठीक है। हम्म। ठीक है, लेकिन फिर भी विपक्ष है जो बार बार यही सवाल करता है और विपक्ष कह रहा है कि देश को कमजोर करने का काम किया गया और इसलिए जो टक्कर में खड़ा हो सकता है उन नामों पर भी ये मुहर लगाने की बात कही जा रही है।
टक्कर तो आप एक मैं एक मिनट बोलूं, टक्कर तो इसलिए ये नहीं दे सकते।
हाँ जी जी।
आप देखिए क्या स्थिति है, आज कितने राज्यों में कांग्रेस की सरकार थी, आज कहाँ रह गए, और पंद्रह महीने बाद Rajasthan भी इनके हाथ से चले जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो ये टक्कर वक्कर तो अब कोई कांग्रेस को टक्कर तो अब आप और कांग्रेस में टक्कर है, भारतीय जनता पार्टी से कहीं कांग्रेस की कोई टक्कर नहीं है।
हम्म। चलिए ठीक है मिथिलेश जी, अब दोनों चीजें, अध्यक्ष पद को लेकर जहां कहा जा रहा है कि लगभग नाम फाइनल मुख्यमंत्री Ashok Gehlot का माना जा रहा है कि अध्यक्ष पद कमान वो संभालेंगे, सीएम कह रहे हैं कि वो चाहते हैं कि राहुल गांधी संभाले क्योंकि सबकी पहली पसंद है, राहुल गांधी ये कह रहे हैं कि नहीं, वो खुलकर कार्यकर्ता के तौर पर जाना चाहते हैं और भारत जोड़ो यात्रा को जिस तरह से वो लीड करेंगे वो उस पर फोकस कर रहे हैं। प्रियंका गांधी के नाम पर भी नहीं सहमति बन रही क्योंकि राहुल गांधी भी नहीं चाहते कि गांधी परिवार से ही कोई हो। तो फिर अब इसमें होगा क्या? क्या आपको लगता है कि अब जो CWC की बैठक होगी उसमें नाम में मुहर लगेगी और उसका असर Rajasthan पर भी पड़ेगा?
देखिए, निश्चित रूप से आज कांग्रेस की जो स्थिति है वो बहुत ही विचारनीय है और ऐसी विचारनीय है कि कोई जादूगर की दरकार है। अब जादूगर खुद Ashok Gehlot कहते हैं कि मैं परमानेंट जादूगर हैं, तो आज दरकार पूरी कांग्रेस को है कि वो अपना जादू देश में दिखाए और राष्ट्रीय अध्यक्ष की कमान संभाले। और गैर गांधी परिवार उन्नीस सौ बानवे में पीवी नरसिंहा राव जी के टाइम न तो सत्ता में थे, गांधी परिवार न संगठन में थे, फिर भी कांग्रेस सत्ता में थी। तो आज कांग्रेस के लिए जो कांग्रेस के नेता हैं, जो उदयपुर में जो इनका विचार शिविर हुआ उसमें जो कहा गया था कि अब देने का समय है, राष्ट्रपति कैनेडी ने कहा था कि हर आदमी को ये सोचना चाहिए कि हमने राष्ट्र को क्या दिया, राष्ट्र ने हमको क्या दिया, ये भूल जाइए। तो आज कांग्रेस के जितने भी नेता हैं उनको ये जरूरत है। आज शेरगिल छोड़ के चले गए, पहले आनंद जी छोड़ के चले गए, कपिल सिब्बल छोड़ के चले गए, तो ये छोड़ के क्यों जा रहे हैं? क्योंकि कहीं ना कहीं कांग्रेस में जो सेंट्रल लीडरशिप है वो कमजोर हुई है। वो आला कमान के नाम पर माँ, बेटी और भाई ये बन के रह गए। तो आला कमान आप रखिए, लेकिन उसके साथ साथ आप कोई कार्यकारी अध्यक्ष या ऐसा अध्यक्ष जो उनके विश्वास का हो। और Ashok Gehlot से ज्यादा विश्वास का कोई नहीं है। वो यूपी के प्रभारी रहे, गुजरात के प्रभारी रहे, पंजाब के प्रभारी रहे, संगठन सचिव रहे, पीसीसी चीफ रहे, और सोनिया गांधी ने तीन बार उनको मुख्यमंत्री बनाया। आज की तारीख में सबसे ज्यादा सोनिया गांधी के कोई विश्वास पात्र हैं तो वो है Ashok Gehlot, इसमें कोई शक शुबा नहीं है। और Ashok Gehlot संगठन में बहुत समझते हैं, वो संगठन के बहुत बड़े लीडर हैं। लेकिन कांग्रेस के साथ और कांग्रेस के नेताओं के साथ क्या दिक्कत है कि वो अपना जॉब प्रोफाइल चेंज करना नहीं होता। जैसे आप रिपोर्टर में पहले ट्रेनी रिपोर्टर भर्ती होते हैं और रिपोर्टर एडिटर तक बनते हैं, तो आपका जॉब प्रोफाइल चेंज होता है। लेकिन कांग्रेस के नेताओं के साथ दिक्कत क्या है कि अपना जॉब प्रोफाइल चेंज करना नहीं चाहते, वो अपना जॉब प्रोफाइल सेम रखना चाहते हैं। और पॉलिटिक्स में जब भी ये जो नेता निकलते हैं, पॉलिटिकल इसी का बदलाव नहीं हो रहा।
इसलिए कोई बदलाव नहीं हो पा रहा है।
और पॉलिटिकल साइंस का एक बेसिक प्रिंसिपल है कि जब सबसे पहले आपकी लॉयल्टी लूज होती है, लॉयल्टी लूज होने के बाद में आपका जो कंसियस वॉइस है वो नहीं सुनी जाती है, तो वो एग्जिट कर जाता है।
हाँ।
ये बेसिक फॉर्मूला है पॉलिटिकल साइंस का, और वो कांग्रेस में हो रहा है। लॉयल्टी कार्यकर्ताओं की लूज हो रही है और इसी का खामियाजा। और कांग्रेस में कभी भी जो डेमोक्रेसी है वो फेयर नहीं रही। इंदिरा, आप महात्मा गांधी जी के टाइम का देख लीजिए, उस टाइम जवाहरलाल नेहरू के खिलाफ, सरदार वल्लभ भाई पटेल के खिलाफ पक्ष में पंद्रह आए थे, और जो सीताराम पटैया थे और कृपलानी जी थे उनके तीन आए थे, लेकिन महात्मा गांधी जी ने कहा कि जवाहरलाल नेहरू ही अध्यक्ष होंगे। तो कांग्रेस में ये हमेशा का रहा है। कांग्रेस की जो कल्चर है वो अन्य पार्टियों से डिफरेंस है, उसकी अलग सोच रही है, ऊपर से चलती है। नीचे जैसे बीजेपी, उसमें नीचे कार्यकर्ता, वो एक पूरा सिस्टम है। जो कांग्रेस में हमेशा से ये आला कमान का सिस्टम रहा है। लेकिन आज जो सोचने की विषय है कि क्या कांग्रेस इस बात को मानने के लिए तैयार है, क्या कांग्रेस इस विचारधारा को मानने के लिए तैयार है कि हमें वापस खड़ा होना है, क्योंकि कांग्रेस की स्थिति नाजुक दौर है। आप वो निकालने जा रहे हैं भारत जोड़ो यात्रा, आपने मास में कोई मैसेज नहीं, किस लिए निकालने जा रहे हैं? आप देखिए, बीजेपी ने जब राम रथ यात्रा निकाली थी आडवाणी ने, तो पूरे देश में हल्ला मच गया था। आम आदमी को पता था कि ये रथ यात्रा निकलने वाली है,
यानी आप ये कह रहे कि एक बार फिर से भारत जोड़ो यात्रा जो शुरू कर रहे हैं, इसमें आम जनता को जोड़ने की कोशिश नहीं कर रही है ना, उसको लिहाज से कोई जागरूकता है, ठीक है, बिल्कुल ठीक।
कोई पता ही नहीं क्या मैसेज देने जा रहे हो आप। मास को क्या मैसेज है वो आज तक क्लियरफाई नहीं हो रहा। तो कांग्रेस के लिए ये सबसे विचार है कि इनका थिंक टैंक मर गया है।
हम्म
कांग्रेस में बुद्धिजीवी हैं, लेकिन कांग्रेस के बुद्धिजीवी केवल खुद के लिए सोच रहे हैं, पार्टी के लिए नहीं सोच रहे, पार्टी को मां नहीं मान रहे, इसीलिए कांग्रेस की हालत ये होती जा रही है।
हम्म हम्म ठीक है। योगेश जी, क्या आप मिथिलेश जी की बातों से इत्तेफाक रखेंगे? और दूसरी अहम बात यह कि क्या मान लिया जाए कि अध्यक्ष गैर गांधी होगा और यहाँ पर Ashok Gehlot के नाम पर ही मुहर लगेगी, उन्हें ही कमान संभाली होगा, और अगर ऐसा होता है तो फिर Rajasthan के मुखिया के तौर पर कौन होगा?
देखिए, सवाल ये है श्वेता कि आखिर Ashok Gehlot ही क्यों?
हम्म
सबसे बड़ी बात कि वो लॉयलिस्ट है, ओबीसी के बड़े नेता हैं पूरे देश के, और इसके साथ ही कहा जा सकता है कि न केवल कांग्रेस के जितने भी बाहर क्षेत्रीय दल हैं उनके मुखियाओं से उनके रिश्ते अच्छे हैं। आने वाले समय में 2024 के बाद जो लोकसभा का चुनाव है उसकी जंग रहेगी, तो उस लोकसभा की जंग में यूपीए गठबंधन को मजबूत करने के लिए भी एक ऐसा नेता चाहिए जो सर्वानुमति सबके बीच में बना के रख सके।
हम्म
एक ज़माने में जब Ashok Gehlot तो एनएसयूआई में हुआ करते थे, उस ज़माने में ममता बनर्जी भी एनएसयूआई में हुआ करती थी, तो एक दौर था।
हम्म
तो इस तरह की जो लीडर्स हैं, शरद पवार से Ashok Gehlot के अच्छे संबंध रहे हैं, तो ये तमाम जो समीकरण है वो देखे जाते हैं कि, और सबसे बड़ी बात है कि कांग्रेस को हिंदी पट्टी के अंदर फिर से अपनी मजबूती दिखानी है, और वो मजबूती तभी होगी जब हिंदी पट्टी का कोई लीडर सामने आएगा।
हम्म
हिंदी पट्टी खुद राहुल गांधी अब साउथ से लीड कर रहे हैं, वो वहाँ से सांसद बन चुके हैं वायनाड से।
हम्म
तो ऐसे में अब Ashok Gehlot हिंदी पट्टी के नेता, हिंदी पट्टी के साथ ही वो वहाँ जहाँ कांग्रेस की सरकारें हैं अभी, चाहे Rajasthan हो या छत्तीसगढ़, कैसे वहाँ दोबारा सरकारें लाई जाए। तो Rajasthan के विधानसभा चुनाव जो आने वाले साल में है उसको लेकर भी साथ में प्लानिंग है, तो अगले लोकसभा चुनाव को लेकर भी प्लानिंग है। तो Ashok Gehlot के कद का यूज किया जाएगा और Ashok Gehlot के जो कहा जा सकता है उनका संगठन का जो अनुभव रहा है पुराना, और जो जितने भी उन्होंने अब तक प्रभार संभाले हैं, और सबसे बड़ी बात है कि कांग्रेस के अंदर अभी तक ये बात आ रही थी सामने कि राहुल गांधी कांग्रेस के लीडर से नहीं मिलते हैं, कांग्रेस के वर्कर से नहीं मिल पा रहे।
हम्म
अब Ashok Gehlot वहाँ कांग्रेस के संगठन के अगर अध्यक्ष बनते हैं तो वहाँ बैठ के वो कांग्रेस के कार्यकर्ताओं को सुनेंगे, और सबसे बड़ी बात है देश भर के कांग्रेस कार्यकर्ताओं को, लीडर्स को बाई नेम जानते हैं, क्योंकि संगठन के महासचिव रहे हैं और एक लंबा प्रवास उन्होंने पूरे देश भर में किया है।
हम्म हम्म क्या
तो एक जो संगठनात्मक कौशल है उनका। और जो दूसरी बात ये भी सामने आ रही है कि वो दोनों पदों पर रहेंगे, ये भी एक चर्चा का दौर है कि वो मुख्यमंत्री के साथ साथ और पार्टी के अध्यक्ष की कमान भी संभालेंगे।
हम्म
तो ये कुछ ऐसी बातें हैं जो CWC बैठक के अंदर वो सामने आ जाएंगी कि आखिर पत्ते क्या खुलने जा रहे हैं, क्योंकि सोनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी ये तय कर चुके हैं कि कांग्रेस का भविष्य अब किन हाथों में देना है।
हम्म
Ashok Gehlot के हाथों में इसलिए देना है कि Ashok Gehlot घोर सेकुलर नेता है और जितना प्रहार वो करते हैं भारतीय जनता पार्टी पे और संघ पे, उतना प्रभार प्रभार प्रहार कांग्रेस में कोई दूसरा नहीं करता।
हम्म नहीं कर सकते। हम्म हम्म।
महात्मा गांधी, पंडित नेहरू, सरदार पटेल, जितने भी लीडर्स, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, अगर कोई अपने भाषणों में सबसे ज़्यादा नाम अगर लेता है नेता देश भर में तो Ashok Gehlot इन सब के नाम लेते हैं।
हम्म। बिल्कुल योगेश, यानी अगर Ashok Gehlot का नाम आ रहा है तो उसकी वजह भी यहाँ पर साफ है कि आखिर कौन से ऐसे पैरामीटर जिसपे उनके बराबरी कोई नहीं बैठ रहा है और इसलिए यही नाम है एक जो अगर गैर गांधी होते हैं तो अध्यक्ष बन सकते हैं। लेकिन रामनारायण मीणा जी, ठीक है, एक तरफ तो अध्यक्ष पद को लेकर बात हो रही है, CWC की बैठक भी बेहद अहम रहेगी, लेकिन भारत जोड़ो यात्रा की अगर बात करें, राहुल गांधी से लीड कर रहे हैं, लेकिन एक बड़ा सवाल है कि भारत जोड़ो यात्रा में ही आम जन इसमें कितना सक्रिय होगा, कैसे जुड़ेगी कांग्रेस उनसे?
श्वेता जी, भारत जोड़ो का प्रोग्राम में आमजन सक्रिय है, सबकी भावना है और जो परिस्थितियां बनती जा रही है, आप देख लीजिए, पहले केंद्र की स्टेट की बात नहीं हुआ करती थी, दोनों एक थे।
हम्म। हम्म हम्म
नब्बे प्रतिशत केंद्र देता था योजनाओं को, दस प्रतिशत स्टेट देता था, लेकिन फिर भी कोई झगड़ा नहीं था।
हम्म
आज पचास पचास का रेशो करने जा रहे हैं मोदी जी। अभी कह रहे थे वो कि साहब देश की वो है, मैं नहीं कहना चाहता, देश सुरक्षित है, सीमाएं सुरक्षित है, तो फिर सुब्रमण्यम स्वामी भारतीय जनता पार्टी के राज्यसभा सांसद ये कह रहे हैं कि चीन को कितने समर पॉइंट दे दिए, कितने दर्रे दे दिए, कितने रास्ते पर चीन ने कब्जा कर लिया, हमारे सारे समर पॉइंट ही वही है।
हम्म हम्म हम्म।
हजारों आदमी मरेंगे तब जाकर समर पॉइंट वापस आएंगे। इन्होंने शायद नहीं देखा, मैंने वो देखा है डिफेंस की दृष्टि से जब मैं सांसद था। इसलिए देश कमजोरी नहीं है। आज इंदिरा जी ने उन्नीस सौ चौहत्तर में अणुस्फोट किया था, तब देश छठे नंबर का था। आज किससे बात हो रही है हमारी जीडीपी की? बांग्लादेश से, लंका से, क्या हो रहा है हमारे देश के साथ, ये क्यों हो रहा है?
चलिए रामनारायण जी, मान भी लेते क्या आप जो कह रहे हैं, चलिए मान लेते कैसा हो रहा है, लेकिन टक्कर देने के लिए भी तो मजबूत विपक्ष नहीं है,
इसलिए जरूरी है देश, देश को बचाने के लिए बिल्कुल
विपक्ष में भी तो एकजुटता नजर नहीं आती अगर आप लोग ये बात कहते हैं, विरोध करते हैं तो भी।
गहलोत, Ashok Gehlot की भावना शुद्ध है, उनकी बात को माना जाएगा। राहुल गांधी अध्यक्ष होंगे और वो चाहेंगे कार्यकारी अध्यक्ष बनाना, तो वो बात वो जिसको कहेंगे कोई ना नहीं करेगा। Ashok Gehlot वही करेगा जो हाई कमान कहेगा, आदरणीय सोनिया जी का आदेश की पालना वो करेंगे।
ठीक है, ठीक है, चलिए मुकेश जी, अभी आपने भी कहा कि कांग्रेस का मसला है और ज्यादा इसमें दिलचस्पी भारतीय जनता पार्टी को नहीं, लेकिन बार बार सवाल जो विपक्ष उठाता है वो केंद्र सरकार पर, कार्यशैली पर, योजनाओं पर और आम जन का ख्याल नहीं रखा जाता, बार बार यही चीजें उठती हैं और इसी को लेकर 2024 का लक्ष्य रखा जा रहा है।
देखिए, जब राजनीतिक दल तथ्य विहीन जब बातें करते हैं तो जनता उस पर विश्वास नहीं करती है, और जो जनता देखती है धरातल पर, जनता उस पर विश्वास करती है, और जब चुनाव आते हैं तो वो वोट पे परिणति उनकी होती है।
हम्म हम्म
तो ये सबको दिखता है, लोकतंत्र का एक ये सीधा सिस्टम है। वही मैं कहना चाहूँगा कि जो केंद्र सरकार है, जिस प्रकार से केंद्र सरकार ने पिछले आठ वर्षों में जो कार्य किए हैं, आज आप देखिए इतने देश को आज़ाद हुए बाद इतने साल तक कांग्रेस का शासन रहा, उसके बावजूद पूरे देश में आज तक आठ साल की अगर हम बात करते हैं उसको छोड़ दें तो आज तक कई ऐसे गांव थे कि जिनमें बिजली नहीं पहुंची थी। कभी इस देश के इस प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के अलावा कभी किसी ने ये नहीं सोचा कि गांव में शौचालय की कितनी बड़ी दुविधा है, माताएं बहनें रात में अंधेरा होने का इंतजार करती है शौचालय जाने का। कभी किसी ने ये नहीं सोचा कि गरीब को उसका लाभ सीधा मिले, उसके लिए उसका बैंक खाता होना चाहिए, किसी ने नहीं सोचा। इस नरेंद्र मोदी ने सोचा और आज देश के हर गरीब का जिसको सरकारी योजनाओं का लाभ मिलता है उसके खाते होने चाहिए।
ठीक है, ये बीजेपी बार बार बिल्कुल ठीक है, लेकिन ये सिर्फ एक ही बात है कि मुद्दा लेकर विपक्ष चल रहा है और बार बार अगर आरोप उठा रहा है तो उस पर भी वजह होगी।
तो नहीं, मुद्दा मैं वही आपको मैं बता रहा हूँ, तो मुद्दे मुद्दे तो ये हैं आज पक्के।
मुकेश जी वापस लौटेंगे आपके पास, लेकिन मिथिलेश जी अहम सवाल है कि गुजरात पर पूरा फोकस है, सीनियर ऑब्जर्वर Ashok Gehlot को बनाया गया, बीजेपी भी अपनी तरफ से पूरी कोशिश में लगी हुई है, हर पार्टी लगी हुई है, आम आदमी पार्टी भी। गुजरात में जहां फोकस और उससे पहले जिस तरह के बड़े फैसले लिए जा रहे हैं, क्या आपको लगता है कि कांग्रेस को इससे फायदा होगा या नुकसान?
देखिए, फायदा नुकसान, क्योंकि 2023 तक 11 राज्यों में चुनाव होने हैं और जो गुजरात के प्रभारी हैं रघु शर्मा जी, वो जब जयपुर आए तो उन्होंने एक बड़ा बयान दिया कि कोई भी मंत्री पद पर बैठकर अपने आप को खुदा समझने लग जाता है, और उसी का परिणाम देख लीजिए आप, शेरगिल शेरगिल ने आज इस्तीफा दे दिया।
इस्तीफा दिया।
और जो सुरजेवाला जी हैं वो कर्नाटक के प्रभारी हैं लेकिन काम नहीं संभाल रहे हैं, जयराम रमेश ने उसको साइडलाइन कर दिया। तो कांग्रेस के साथ सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि जो भी कांग्रेसी पद पर बैठ गया वो अपने पड़ोसी को उठने नहीं देने चाह रहा, और उसी का कोई वाद सिस्टम नहीं है कि अगर उसकी सुनवाई करने वाला नहीं है। इसलिए कांग्रेस में जो कार्यकर्ता उनका मन उत्साह से कम हो गया और उसको वापस संचारित करने के लिए अगर जो राष्ट्रीय अध्यक्ष पर Ashok Gehlot जी को बनाया जाता है तो निश्चित मानिए, क्योंकि उसमें संगठन की उनमें अपार संभावनाएं रिचार्ज करने की।
यानी सभी को रिचार्ज करने की जरूरत है और उसके लिए अध्यक्ष का उतना एक्टिव होना और पद को संभालना जरूरी है।
देखिए, एक एक केमिस्ट्री में कैटलिस्ट होता है, केमिस्ट्री में कैटलिस्ट होता है, वो कैटलिस्ट कुछ नहीं करता, उत्प्रेरक होता है कि कोई क्रिया होती है तो उसमें खड़ा रह के उसको एक्टिव कर देता है।
हाँ,
तो सेम कैटलिस्ट की फॉर्म में Ashok Gehlot कांग्रेस में आ सकते हैं और जो कांग्रेस की क्रियाएं बंद हो गई है वो केमिस्ट्री फिर शुरू हो सकती है और Ashok Gehlot कांग्रेस के लिए उत्प्रेरक साबित हो सकते हैं, बशर्ते वो राष्ट्रीय अध्यक्ष बन जाए, क्योंकि राहुल गांधी साफ कर चुके हैं कि उनका मन नहीं है और वो तिरंगा लेके यात्रा निकाल रहे हैं। आप सबसे बड़ी बात देखिए कि वो तिरंगा लेके यात्रा निकाल रहे हैं और उनकी भावना साफ है कि वो राष्ट्रीय मुद्दों पर बात करना चाहते हैं, वो पार्टी को अलग रखना चाहते हैं। अगर उसमें अगर Ashok Gehlot जैसा अनुभवी नेता जो निश्चित रूप से मूल ओबीसी का है, ओबीसी दो तरीके हैं, एक तो है मार्शल ओबीसी जिसमें जाट, गुजर, यादव ये आते हैं, एक मूल ओबीसी है जिसमें मूल ओबीसी से ही राष्ट्र के प्रधानमंत्री आते हैं।
तो मूल ओबीसी के बनाम मूल ओबीसी होता है और तमाम जातियां जुड़ती है, तो निश्चित रूप से 2024 में जो कांग्रेस आज कह रहे हैं कि कोई लिख रहा है मरा हुआ सांप, इसको गले में कोई नहीं डालना चाहता, तमाम जो चीजें चल रही है सोशल मीडिया पे, उस पर विराम लगाने का इससे बड़ा अनुभव नहीं हो सकता।
हम्म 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 हम्म
और तमाम नेताओं को सोचना पड़ेगा कि जो पार्टी इतनी बड़ी पार्टी ये हाशिए पे क्यों आई, क्योंकि हर जो कांग्रेसी है उसने अपने बारे में ही सोचा, पार्टी को मां के बारे तर नहीं माना।
हम्म बिल्कुल, और इस, और इसलिए कोई बदलाव देखने को मिल भी नहीं पा रहा है। योगेश जी, कांग्रेस को मजबूत करने की बात कही जा रही, दावे जो विधानसभा चुनाव हैं आने वाले हैं दूसरे राज्यों में, उसमें जीत के दावे किए जा रहे हैं, लेकिन सिर्फ अध्यक्ष पद की नियुक्ति कर देना या अध्यक्ष पद की कमान किसी को सौंप देने से ही क्या कांग्रेस मजबूत हो जाएगी? क्योंकि बाकी जो फैक्टर्स है और बाकी जिन लोगों को जिम्मेदारी दी गई, क्या आपको लगता है कि वो सटीक काम कर रहे हैं और वाकई में मंशा सभी की एक है?
देखिए, अगर कांग्रेस पार्टी गैर गांधी को अध्यक्ष बनाती है, उसके बावजूद कमान गांधी परिवार के हाथों में रहेगी।
हम्म
यूँ कह सकते हैं कि जब राम वनवास गए थे तो जो उनकी पादुकाएं सिंहासन पर रखकर भारत ने अयोध्या का शासन किया था, तो वैसा ही शासन कांग्रेस के अंदर चलेगा और उसी तरीके से कांग्रेस पार्टी के अंदर गांधी परिवार कभी भी अप्रासंगिक नहीं हो सकता, चाहे कोई भी अध्यक्ष बने गैर गांधी। तो ऐसे में Ashok Gehlot के नाम की चर्चा इसलिए है कि Ashok Gehlot सर्वसम्मत एक उम्मीदवार के तौर पर सामने आ चुके हैं।
हम्म हम्म
और जो आपने कहा कि कैसे कांग्रेस मजबूत होगी, तो कांग्रेस तब मजबूत होगी जब देश भर के कांग्रेस के कार्यकर्ता की बात सुनी जाएगी, पता किया जाएगा बंगाल का कांग्रेस का कार्यकर्ता क्या सोच सकता है, छत्तीसगढ़ का क्या सोचता है, यूपी का क्या सोच। अभी तक तो यही हो रहा है कि जो कांग्रेस का वर्कर कहा जा सकता, पहली गलती यूपी में हो चुकी कांग्रेस पार्टी से प्रियंका गांधी को लॉन्च करके, और वो बड़ा खामियाजा उठाना पड़ा, प्रियंका गांधी जैसे बड़े चेहरे को वहाँ पर फ्लॉप होना पड़ा।
हम्म हम्म
तो ऐसे में अब कोई रिस्क कांग्रेस का गांधी परिवार नहीं लेना चाहता कि फिर राहुल गांधी को लॉन्च करके, और सबको पता है कि आने वाले समय में नरेंद्र मोदी के विकल्प के तौर पर अभी भी कोई बहुत दूर दूर तक सामने नहीं है। चाहे हम अगले लोकसभा चुनाव की बात करें तो अभी भी नरेंद्र मोदी, अमित शाह, योगी आदित्यनाथ, ये वो बड़े चेहरे हैं जिनके मुकाबले के लिए बहुत ताकत चाहिए।
हम्म हम्म बिल्कुल।
तो ऐसे में अभी केवल कांग्रेस को मजबूती की ज़रूरत है, स्ट्रेंथन की ज़रूरत है, और वो व्यक्ति जो कांग्रेस के अंदर कार्यकर्ताओं को मोबिलाइज कर सके, कार्यकर्ताओं के अंदर जोश भर सके। राहुल गांधी का मकसद भी यही है, हर दिन वो 22 किलोमीटर पैदल चलेंगे और कन्याकुमारी कन्याकुमारी से कश्मीर तक जाएंगे।
हम्म हम्म बिल्कुल।
तो मकसद ये कि जो लोकल वहाँ का कांग्रेस का कार्यकर्ता है उसकी बात सुने, वो राहुल गांधी उसको टच करे। उनके पिता राजीव गांधी ने भी ऐसा किया था, उनकी दादी इंदिरा गांधी ने भी ऐसा किया था, तो उस राह पर वो ज़रूर है।
हम्म ठीक है। हम्म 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 हम्म
सफलता कितनी मिलेगी अलग बात है, लेकिन अभी कांग्रेस के पास वक्त है
राहुल गांधी, बिल्कुल, राहुल गांधी जो चाहते हैं वो साफ साफ बोल रहे हैं, शायद यही वजह है कि वो बार बार ये कह रहे हैं कि अध्यक्ष पद की कमान किसी और को सौंपी जाए, मैं तो सड़कों पर उतरूंगा, आम जन से जुड़ूंगा, भारत जोड़ो यात्रा निकालूंगा और सीधे जुड़ने की कोशिश।
और श्वेता, और श्वेता, आपको पता, आपको ये और बता दूं कि मैं दक्षिण भारत ही क्यों चुना।
हाँ हाँ हाँ
आपको ध्यान होगा कि दक्षिण भारत के अंदर ही पदयात्राओं का कल्चर है।
हम्म हम्म
आंध्र प्रदेश के लीडर्स चाहे पदयात्रा करते हैं, तमिलनाडु के लीडर्स पदयात्रा, तो वहाँ पदयात्राओं का कल्चर है।
तमिलनाडु, हम्म
इसीलिए कश्मीर से कन्याकुमारी नहीं, साउथ से कश्मीर की यात्रा शुरू की गई।
कन्याकुमारी से, हाँ बिल्कुल कश्मीर की को चुना गया। चलिए, क्योंकि वक्त खत्म हो चुका है, बहुत शुक्रिया आप सभी का इस चर्चा में शामिल होने के लिए। तो देखिए, CWC की बैठक में फाइनल होगा कि आखिर कांग्रेस का सारथी कौन होगा, अध्यक्ष कौन होगा। मुख्यमंत्री Ashok Gehlot को ही माना जा रहा है कि अगर गैर गांधी होता है कोई, राहुल गांधी नहीं तैयार होते हैं तो Ashok Gehlot होंगे, लेकिन उसके साथ Rajasthan के भी क्या मुखिया के तौर पर वही जिम्मेदारी निभाएंगे या कोई और नाम सामने आता है। इन सबसे इतर अगर सबसे ज्यादा कुछ जरूरी है कांग्रेस के लिए तो वो सिर्फ ये है कि एकजुट करने वाला ही अध्यक्ष चाहिए और इसलिए नाम यहाँ पर तय माना जा रहा है। हालांकि औपचारिक ऐलान की का इंतजार किया जा रहा है, CWC की बैठक का इंतजार किया जा रहा है और इसके बाद क्योंकि गुजरात के चुनाव से पहले ही बड़ा फेरबदल कितना फायदा कांग्रेस को पहुंचाता है, कैसे कांग्रेस आम जनता से जुड़ती है और जो दावे किए जा रहे हैं राज्यों में जीत को लेकर उसमें कितनी कामयाब होती है, एक बड़ा चैलेंज कांग्रेस के सामने जरूर नजर आ रहा है। चलिए, इसी के साथ Big Fight Live में आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।